हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम आपके हिंदी रिमझिम का पाठ चौदह बाघ आया उस रात पढ़ेंगे। बेटा, बाघ को इंग्लिश में टाइगर कहा जाता है, जो कि एक वाइल्ड एनिमल है जो जंगल में रहता है और हमारे भारत देश का राष्ट्रीय पशु भी बाघ ही है। जैसा कि आप अच्छे से जानते हैं कि दिन पर दिन बाघों की संख्या लगातार घटती जा रही है और उसका क्या कारण है? इसका सबसे बड़ा कारण है शहरीकरण, कि जो कि जंगलों की दिन पर दिन कटाई होती जा रही है और जो जानवर हैं, जंगली जानवर हैं, वो बेघर होते जा रहे हैं और यही कारण है बाघ का शहरों की तरफ रुख करने का, शहरों की तरफ आने का। इस कविता में भी हम बाघ के बारे में ही पढ़ेंगे कि बाघ कैसे शहर की तरफ आया और क्या हुआ। इस कविता में दो बच्चे हैं जो कि अपने पापा को बाघ की बात बताएंगे कि उन्होंने उस रात क्या देखा। आइए शुरू करते हैं आपकी कविता। पाठ चौदह, बाघ आया उस रात। वो इधर से निकला उधर चला गया। बच्चा क्या बता रहा है कि पापा, एक बाघ मैंने देखा जो इधर से निकला, मतलब मान लीजिए लेफ्ट साइड से निकला और राइट साइड की ओर चला गया। वो आंखें फैलाकर बतला रहा था। कौन? बच्चा। बच्चा बड़ी बड़ी आंखें कर कर अपने पापा को यह सब बता रहा था। विद एक्सप्रेशन वह बता रहा था कि उसने क्या देखा। उसने देखा कि एक बाघ आया लेफ्ट साइड से और राइट साइड की ओर चला गया। हाँ बाबा, बाघ आया उस रात, आप रात को बाहर ना निकलो। अब बच्चा क्या बोला कि हाँ बाबा, मैं सच बोल रहा हूँ, बाघ उस रात आया था और इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि प्लीज़ आप बाहर मत जाओ, जाने कब बाघ फिर से आ जाए। अब बच्चा क्या बोल रहा है कि बाबा, बाघ उस रात आया था, इसका मतलब बाघ दोबारा भी कभी भी आ सकता है, तो प्लीज़ आप बाहर मत जाओ। हाँ वही वही जो उस झरने के पास रहता है। अब बच्चे ने बोला कि हाँ बाबा, वही बाघ आया था जो उस झरने के पास रहता है। जंगल में कोई झरना होगा, झरना वाटरफॉल होता है बेटा, जो ऊंचाई से पानी गिरता है उसे झरना बोलते हैं। आपने ईवीएस के लेसन में पढ़ा है झरने के बारे में। तो वो बाघ है पापा, वो झरने के पास ही रहता है, वही बाघ आया था। बच्चे ने ऐसा अपने पापा को बताया। वहाँ अपन दिन के वक्त गए थे ना एक रोज़। बच्चा क्या बोला कि पापा आपको याद है ना, अपन मतलब हम लोग, हम लोग उस दिन गए थे ना एक रोज़ बाघ उधर ही तो रहता है, बाबा उसके दो बच्चे हैं। अब बच्चे ने क्या बोला, बाबा आपको याद नहीं है हम एक दिन जंगल गए थे तो हमने देखा था कि वहाँ पे एक झरना था और वहीं पर एक बाघ रहता था जिसके दो बच्चे भी हैं। बाघिन सारा दिन पहरा देती है, बाघ या तो सोता है या बच्चों के साथ खेलता है। अब बच्चे ने क्या बोला कि बाबा हमने देखा तो था कि वहाँ पे एक बाघिन भी है जिसके दो बच्चे हैं। बाघ का स्त्रीलिंग होता है बेटा बाघिन, ठीक है। उसके दो बच्चे भी हैं, हमने देखे थे ना। बाघ या तो सारा दिन सोता रहता है या बच्चों के साथ खेलता रहता है। दूसरा बालक बोला, बेटा जो अभी तक जिस जितनी भी लाइन बोली वो पहले बच्चे ने बोली थी। जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया कि इस कविता में दो बच्चे हैं जो कि एक वाक्य अपने पापा को बता रहे हैं, ठीक है। अब दूसरा बच्चा बोला, बाघ कहीं काम नहीं करता, ना किसी दफ्तर में ना कॉलेज में। अब दूसरा बच्चा क्या बोला कि बाघ, अब छोटे बच्चे हैं उनको क्या पता कि जानवर स्कूल कॉलेज नहीं जाते, तो वो अपना दिमाग से बोल रहे हैं कि पापा बाघ तो कुछ भी काम नहीं करता, ना ही स्कूल जाता है और ना ही कॉलेज जाता है। छोटू बोला, स्कूल में भी नहीं। अब छोटा बच्चा क्या बोला, क्या भैया वो स्कूल और कॉलेज में भी नहीं जाता। वो एकदम से मतलब चकित रह गया, हैरान रह गया कि हम तो स्कूल जाते हैं और बाघ तो स्कूल भी नहीं जाता। पाँच साला बेटू ने हमें फिर से आगाह किया। अब जो छोटा बेटा था पाँच साल का, उसने दोबारा से आगाह किया। आगाह करना मतलब दोबारा से चेतावनी दी, दोबारा से वार्निंग दी कि अब रात को बाहर होकर बाथरूम ना जाना। उसने फिर से याद दिलाया कि बाबा जैसा कि हम आपको बता रहे हैं कि हमने बाघ देखा था और वो घर के आसपास ही घूम रहा था, तो आप बिल्कुल भी बाहर मत जाना, बाथरूम के लिए भी कोई भी बाहर मत जाना। अब बेटा ये कविता में यही दो बच्चे हैं जो कि उस रात की कहानी अपने बाबा के साथ शेयर कर रहे हैं। ये कविता आपकी लिखी है श्री नागार्जुन ने, ठीक है। इस कविता का जो अर्थ बहुत ही सिंपल सा है, जैसा कि आपको पढ़कर समझ भी आया कि दो बच्चे उन्होंने बाघ देखा और वही वाक्य उन्होंने अपने पापा के साथ शेयर किया। लेकिन इसका एक हिडन मीनिंग भी है। इस कविता में जो नागार्जुन कवि हैं वह बताना चाहते हैं कि कैसे जंगल की दिन पर दिन कटाई होने के कारण बाघ हमारे शहरों की तरफ आ रहे हैं, जिनसे इंसानों को भी खतरा है और बाघों को भी खतरा है। क्योंकि इंसानों को खतरा है क्योंकि बाघ एक हिंसक जानवर है, वह कभी भी हमला कर देते हैं और इससे बाघों पर भी खतरा मंडरा रहा है, क्योंकि बाघ जब हमारे शहरों की तरफ आते हैं तो हम इंसान उनसे डरकर अपने बचाव में उनको ही हानि पहुंचाते हैं, उन्हीं का शिकार करते हैं, जिनसे उनकी मौत हो जाती है और दिन पर दिन बाघों की संख्या घटती जा रही है। बेटा, आशा करती हूँ कि यह कविता आपको अच्छे से समझ आई होगी। अब आप इस कविता को अच्छे से खुद से पढ़ेंगे और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।